चल लगली शेत्र में कई वर्षों से लगातार चोरी होने की घटनाय बढ़ती जा रही है जिसके चलते पुलिस ने इलाके में गश्ट बढ़ा दिया है आपको बता दे कि थाना प्रभारी चल गली द्वारा रात में गश्ट के दौरान एक व्यक्ति को शक होने के अधार पर की घूम रहा था पुलिस द्वारा सकताई से पुस्ताश करने पर युवक ने कई वार्दातों का खुलासा किया युवक ने सविकार किया कि 17 अक्तूबर 2019 को बढ़ता गाव में वह अपने साथियों के साथ करियाने की दुकान से 3500 रपी की नगदी वह करियाने का समान वह वहीं आरोपी ने अन्य कई वार्दाते करनी कबूल की हैं पुलिस ने आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज कर जांश शुरू कर दी हैं बलरामपूर से समाधा ताजी कुश्वाहा के रिपोट समाध में लगातार चुरियां हो रही थी जिस संबाध में से इवान पुलिस अभी श्यक्वाहा के दुआरा अंकुश लगाने एवां आरोपियों की रिप्तरी रेकिमेंटी शुख जा गया था उसी तार्टमने में दिनां बारा तरिक को कपिल दिव से सुचना मिले कि पूस्ताच पर अपने अन्य साथी तीन साथियों का नाम देवकुमार भगवान दास देया शंकर नाम बताया जिनको आखिरासत में लेकर पूस्ताच की गई सभीने पूस्ताच के दरान च्छा मोटरसाइकल चूरी करना कबूल किया जिसमें से चार मोटरसाइकल को गड़वान देशना बताया तथा दो मोटरसाइकल हम लोग अपने कपजे में ले लिये हैं एवं सब मरसिबर पॉम तथा टुलो पॉम एवं किरना समान आरोपियों पर लुःजा गया चुपुरा समांन जो जहां से बिचा हुआ था जिस दुकान बढद हो और मोटरसाइकल जो ऑगान दास के लिए बढद हूआ है घट्ना को कि तरह से अंजाम दिया गया है पुछताज में पता चला पिश? घटना के ये प्री प्लानिंग एलब करते हैं चालो आदमी पहले सी चूरी में प्रकरणा में जेल गया है जेल से वापस आने के बाद भी एलब पिर उसी चूरी में संविक था ये लब पहले चूरी का प्लान बनाता है प्लान बनान के बाद तुरी की घटना को जान पूरते हैं जे पर्फेक्ट वेन्यों पर वेडिंग, लाँचिंग और पादी राजगराना एंजोती गारण अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटरप्राइज